नमस्कार, तथ्य में आपका स्वागत है। मैं हूं मनीष अवस्थी। जी हां, तथ्य में आज हम बात करेंगे pakistan की। कंगाल pakistan, दाने दाने को मोहताज। एक कहावत आपने सुनी होगी, खाने को फुटाने नहीं अम्मा चली बुलाने। pakistan की जनता जाने दाने को तरस रही है। एक तरफ pakistan की एक बड़ी आबादी ऐसी है जो महंगाई के कारण परेशान है, वहीं pakistan का एक बिजनेसमैन अंजू के सहारे घिनौना खेल खेलने में लगा है। pakistan में जो मुसलमान हैं उन्हें वह कोई मदद नहीं दे रहा, बल्कि वह कह रहा है कि जो भी लड़की भारत से आकर इस्लाम कबूल करेगी उसे हम हर संभव मदद करेंगे। ऐसे समय में जब pakistan पूरी तरह दुनिया के सामने भीख मांग रहा है, कटोरा लेकर घूम रहा है, कर्ज के लिए गिड़गिड़ा रहा है, पाकिस्तानी बिजनेसमैन भारत के खिलाफ प्रोपेगेंडा चलाने में लगा है। भारत की अंजू अपने पति और दो बच्चों को छोड़कर वीजा लेकर pakistan भाग गई। उसका कहना था कि यहां वह अपने दोस्त से मिलने के लिए आई थी, लेकिन बाद में जो तस्वीरें सामने आई उसने यह साफ हो गया कि अंजू ने यहां अपने फेसबुक वाले प्रेमी नसरुल्लाह से शादी कर ली है। इसके साथ ही उसने इस्लाम भी कबूल कर लिया है। pakistan में एक तबका ऐसा है जो इसके जरिए प्रोपेगेंडा फैलाने में लगा है। pakistan के star group PSG of companies के सीईओ मोहसिन खान अब्बासी ने अंजू को एक फ्लैट और पचास हजार रुपए दिए। इसके साथ उसे अपनी कंपनी का ब्रांड एम्बेसडर बनाने की भी बात कही है। अब्बासी ने भारत के खिलाफ जहर उगलते हुए कहा कि जो लोग कह रहे हैं कि अंजू लूजर है, आप लड़कियों को इजाजत दें, आप सभी भारतीय कुंवारे रह जाएंगे, सारी लड़कियां pakistan आ जाएंगी। बेहया अब्बासी। बातचीत में उसने एक बड़ा दावा भी कर दिया। उसने कहा, मेरे साथ कई लड़कियां संपर्क कर रही हैं। ये लड़कियां कह रही हैं कि वह pakistan आना चाहती हैं, वह दुबई में है। हम प्लानिंग कर रहे हैं कि जो भी कोई मुसलमान होगा उसकी मदद करेंगे। इस बीच मोहसिन ने अंजू को अपनी कंपनी में नौकरी का वादा किया। उसका कहना है कि एक बार अंजू को जब नागरिकता मिल जाएगी, सिटीजनशिप, तो वह उसे नौकरी पर रखेंगे। अंजू को तोहफे से लादने वाला pakistan भारत आने वाली सीमा हैदर पर भड़क गया था। भारत के सचिन के प्यार में pakistan से भागकर आई सीमा हैदर ने हिंदू धर्म अपना लिया था। इसके अलावा उसने सचिन से शादी भी कर ली थी। जब pakistan में यह खबर पहुंची तो वहां के कट्टरपंथियों ने इसका बदला हिंदू मंदिरों पर हमला करके लिया था। यह तो आपने देखा बेहया अब्बासी भारत की लड़कियों के ख्वाब लिए बैठा है कि जो भी लड़की pakistan आएगी भागकर उसे इस्लाम कबूल करना होगा और जब वो इस्लाम कबूल करेगी तो वो तोहफे से लाद देगा। अरे दिया तले अंधेरा है अब्बासी, जरा अपने घर की लड़कियों को संभालो। दाने दाने के मोहताज लोगों को कम से कम दो टाइम की रोटी तो मुहैया करा दो। तथ्य में आज के लिए फिलहाल इतना ही। नमस्कार।